सब्सक्राइब कर लिजे, दोर तक नमाद पेदुर अधा अधा की जाएगी, पहले तक में साथ तक जीरे दूसरी में पांच, करांच से पहले. अर्णो, अर्णो, कर बड़ो अर्णो, अर्णो, ईता तक में रहाद. уз अला उला उमान! Allah हुप आपी हुप आप आ नह एं आまた आप्छी हुआ आप एंद आपू मैं多ी एंद्दुल्ही अदिल्ला देले एं आ暦 लह कुप आपिने खम मालिक याओम अजीन इयाक नाबुब इयाक नस्ताइम इदिना सरूप अल्मस्ताइम सरूप अल्मस्ताइम गरिय बघूब अल्मस्ताइम सरूप इसम रबके अल्मस्ताइम अम्स्ताइम सरूप इसम रबकेल आळा अल् 카σα अल्जी तुर्ड कार अल्जी घड़ प्रदिंगा ओ्रग अल्रजग अवन छुर्ड़ा उठ हिन की तो उत्षा लकित्वा। इनको यालम। जहर मा एक्षार वनु यस्रुक बिल्युसरा फबकिर इनकाति बिकरा सिर्क्र मिन एक्षार फड़क उनको ऑल अश्पार अलबी यस्रु स्ले उन नार बिल्कबरा अम्म जाद आनको फिया वला नह्या अभाफ्न हमार तसक्रा उतरस्म मन प्रब्द्म पसल्ना, बल तुफिरूना थायात अजुन्या, वालाखिर तुफिरून वाबुता, इन आवानत तुफिल्सुफिल्पुला, सुफि इबराहीम औरोसा। MID-LALI 대해서, इने बतिता God को तुफिल्पुता, वालाखिर तुफिल्सुफि इबराहीम औरोसा। ल्लाह आस्मय, ल्लाह आस्मय, ल्लाह आस्校 सूल्दादार्ण 我知道 अजय्योडिया झान हो फ्यान विय्योडियो रहलो थाण कर वो हाज कर चा ज आजा Всे सही का ढुंआ हो कि मनलおास जbet है कि मनल का ढंग अ कि मनल कि जरो ह कि मनुड खे मनल आने जो Cheers कि शप्योंक आवद। कि या क आना एखुब ओाक्ष पया का नस्ताइब आमें आमें लुग दो भुगः जिए युम एम नाइमा लिसानिया रादिया फी जन्नत अादिया लातस्माउ फी आलादिया फी हा अनुर जाया पी हा सुर उम मर्दूर उर्दूर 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 बależ्डूर पाद्रो खुम जोत्रूर उर्दूर जिएा लो इत्युत दें empirical नहाद्र जिए चुम एम इत्युत लिए फी आत्युत और्यां बार्य करो दोड़ा, वाले लार्ब आर्डिय की की इने हमत्सित, पर पर 57 एमने हम यार्य मत्स्तिता तरा मत्सिता, व विल्ला मरो तवल्ला कवर विर्णिब बुल्व लदाब अक्बर इना इलेगा इाबाभू अन्लेगा इसाबाभू भुल्ला हुद आक्बर गट्टेर्न टेला जेम घंता तुराट। अखंसे, बाहि भर आते हैं, अखए अझास, यृग हैं अविनाफ रर हैं, अखए आस, अबेग जड़े को ह introductions अधवे के लिया कि लगष्थ से स्यवेस घ्या व कि ऑाले दोныग् són कर दो कर दो कर दो कर दो को सुदिध вли रहाप भी प्रशकाद बीकlaar कर दो भी दो कर दो हो दो दो कैजें को जोती ङो कि पोलिव है Assalamo alaikum wa rahmatullah Assalamu alaikum wa rahmatullah Allah Allah इस पुक आब से आबाइन लोग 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 लो Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdulillahi al-lazhi hadana, liha'la wa ma'kuna'i mahtadiya lawla an hadana Allah. wa ashadu an la ilaha illallah, wa ahdahu la shariqa la, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasooluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma baadu fa inna khayr al-hadithi kitabullah, wa khayr al-hadi hadiyu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharr al-umur muhdafatuhah, wa inna kulla muhdafatin bidhaah, wa kulla bidhaatin blala, wa kulla blalaatin finnaar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamdulillahi alhamdulillahi. inna shaytanir rajeev, inna shaytanir rajeev, inna shaytanir rajeev, inna shaytanir rajeev, inna shaniyata huwal abtar. inna shaytanir, wa sallinshi ha hilli Santiago-e bihanshal alayhii wa sallam. 왜냐면 we allah communication yam badan abtar! करते हैं, उसके हंग और तारीफ करते हैं, कि उसने हमें आज दस दिल्खिज्या एदुल अधा के दिन इस मैडान में जमा होकर सुन्नत नजुदी के मताबिक नमाद एदुल अधा करने की तौफिक अता फर्माई। हम अल्ला की हम दो सना बयान करते हैं, अल्ला की तारीफ और तौसीफ करते हैं, जिसने इस काइनात को बनाया, वो तमाम मखलुकात का खालिक और मालिक है, वही कादर मुतलख है, वही हाजत रवा है, वही मुश्किल कुशा है, हम अल्ला अधालनीन की तारीफ और तौसीफ ब उसकी हम्दु सना करते हैं कि उसने हम पर बेशमार इन आमाद नाजल फरमाए और हम उन इन आमाद से अपने जिंदगी में मुस्तफीद हो रहे हैं अलाह रबुलालमीन का हम जिकना शुक्रदादरे वो कम है Allah रब रालमीन का ये भी हम पर फद्ल अ करम है उसका हिसान अजीम है कि उसने हमें इसलम की लेमत और दौलत से नाजा Allah रब रॉलामीन का हम पर ये भी बगा फद्ल अ करम है कि उसने हमें मुहम्मद الرसूल अल्लाह सल्लाह अल्ह अल्हु अल्हिवत। बैलसे पाईना गमेत जुजों कोई हम सब के लिए रह्मत हैं और अल्लाह रब रालनीन का हम पर ये इह सान और फजल है उसका करम है कि उसने हमें अकीद तौहीद का फहम अता फर्माया सुन्नत नभी के मताबिर जिंदगी गुजारने का तोर तरीखा सिखाया अल्लाह ताला से हम दौा करें कि अल्लाह ताला हम सब को अकीद तौहीद में मदबूत कर दे और रसूलिल्लाह तौहीद की सुन्नत आग के उस्वे खसना और आग के लाए हुए दीन के मताबिख जिंदगी गुजारने की तौफिक अता फर्मा दे मुहम्मद रसूलिल्लाह तौहीद अधरत इबराहीम अलेश्लाम की दौा का नतीजा है अल्लाह रब लालमीन के खुप्म से जब अधरत इबराहीम अलेश्लाम ने बैतल्लाह की तामीर का मकमल कर लिया उनके साथ उनके नहायक हलीम बुर्दबार साहज़ादे जो नभूत के मनसर पर फाइस थे खाने काबा की तामीर मुकम्मल करने के बार इन दोनों बाप बेटों ने अल्ला की जनाप में कुछ दौाएं की थी उन दौाओं को अल्ला ताला ने अपनी किताब पुरारे मजीद में बयान किया है रब्बना वबाक फीहिम रसूलं मिनहुम यतलू अलेहिम आयातिक वयुखलिमुहुमुल किताब वल्हिक्मत वयुजत्तीहिम इननकांतल अजीदुल्हकीम इबरादीम अलेहिसलाम और हजरते इसमाईल अल्ला की बारगां में हाथ खेलाते हैं ऐ रब ऐ परवर्दिकार तो इन ही लोगों में से एक रसूल इनमें भेज़ दे एक रसूल इनमें मभूस फर्मा दे जो तेरी आयतें पूर कर सुनाए और उन्हें किताब व खिक्मत की कालीम दे ये दौा अज्रत इबराहीम और इसमाईल अगया कीती, उसी के नतीजे में मुहमद रसूलियले को अल्ला और अल्हीन से लोगों आकर बहला, मुहमद रसूलियले की ओलाद में से थे उनके डो साहाफजाते हदरत याकूब और हदरत इस्माईल हदरत-ईस्माईल की ओलाद में महमेदु रसूल लाह﹌लाव' का ओलाद में से थे महम मत salute रसूल लाहलाव Laz sindम ने खुद हदरत अबराईम के बारे में परमाया Allah S.W.T. खुद हध़रतِ अब्राहीम ع. के बारे में फर्माया सुन्रत अबीकुम इराहीम ये तुम्हारे बात इराहीम की सुन्नत है और गुरान करीम ये भी उन्हें उम्मत-िमॹंधिया का बाब परादिया है बात अबीकुम इराहीम अपने बाप इबराहीम की मिल्दक की पैरी भी करो मेरे भाईयों और बेहनों बजर्गों और नौजवानों आज हम इस दिन जो बगाधीम दिन है और उन दस दिनों में से आज आखरी दिन है जिन अज्याम को सबसे ज्यादा अहमेत और फजीलत हासिल है आमाले सालिहा के हवाले से आमाले सालिहा के तालुक से तो आज का दिन उनी दस आयाम में से है बहुत आजीम दिन है कई काम इस दिन से जुड़े हुए हैं यही वो दिन है जिसे हज्य अक्बर का दिन कहा गया सुरे बराद की उत्तदा में जो हज्ज एकraf का जिक्र है उस्से मुराज दस्रि उफज्जा है तो आज का दिन एदल अजहा का दिन है आज का दिन एव्य का दिन यौ मल्फज एक्बर है तो मेरे भाईयो बरा आदीम दिन है नबी अ करीम के सहाथी खथखत-बाब इन認 r. नहिए बयान करते हैं कि और पुर्बानी का दिन यानि आज का दिन और अयामि तश्रीक जो कल 11, 12 और तेरा दिन तारिखों में आते हैं आई अहल इसलाम यह हमारी ईड के अयाम हैं वही है अयाम अकलिन वशुर्बिन और यह खाने पीने के अयाम हैं नबी अकरीम स्लिए अल्लाहु लिए सल्म का मामूल किया था दस जिलहिज्या को सही बुखारी में अधरत अबरा रजी आल्लाहु तालाहु की रिवायत है फर्माते हैं नबी अकरीम स्लिए अल्लाहु लिए सल्म में फर्माया फर्माया एदूल अवहा के दिन आज के दिन हमारा तहला काम है नमाज पहना पहना फिर वापस जागर पुर्बानी करना फर्माया जिसने ये अमल किया जिसने इसके मताबग अमल किया फकद असाव सुन्मतना उसने हमारी सुन्मत को पा लिया वो हमारे तरीके के मताबग चला उसने हमारे अमल के मताबग कमल किया और जिसने नमाज से पहले जबाह कर लिया नमाज के लिए आने से पहले पुर्बानी कर ली तो वो जान ले कि उसने सिर्फ अपने घरवालों के खाने के लिए गोश्ट मौया किया है पुर्बानी बिल्कुल नहीं है उसके पुर्बानी शुमार नहीं होगी तो इसल रसुल अल्लाव की सुन्मक और आपका तरीका ये रहा है कि आप पहले नमाज अदा फर्माते थे उसके बाद कुर्बानी करते थे और फिर दीगर मामला जो उसके खिलाफ करेगा वो सुन्मक का मखालिक होगा और उसकी कुर्बानी राएगा जाएगी कुर्बानी जाएग हो जाएगी रसुल अल्लाव सुन्मने हज अदा फर्माया हजदत अल्वदा जिसको कहते हैं जिंदगी में एक ही है जो आपने अदा किया था और वो वफाद से चंद महीने कहले दस हिज्री में नभी करीम सुन्मने उस मौके पर जो खुदबा इर्शाद फरमाया था वो खुदबा बहा आजीम है बहुत जबदत खुदबा है इनसानी हुकूप का चार्टर है वो खुदबा पहलाया जाए उसकी एक एक बात को लोगों तक पहुचाया जाए ये मौका नहीं है कि उसकी तफ्सीर में न जाओ लेकिन चंद बातें जो नभी करीम सुन्मने उस खुदबे में बयान फरमाई उन में से चंद बातें आपके पेशे खिद्मत है नभी सुन्मने फरमाया इन्न दिमाअकुम वाम्वालकुम हरामन आलेकुम कहुरमत यवनिकुम हागा फी शहरिकुम हागा फी बलदिकुम हागा ल्लाहु अक्बर ला इलाह इल्लाह ल्लाहु अक्बर ल्लाहु अक्बर लिल्लाहिल्हंद फरमाया तुमारा फून तुमारे माल तुमारे उपर एक दूसरे के लिए हराम है किसी के लिए जाइज नहीं है कि किसी का फून बहाए किसी के लिए जाइज नहीं है कि किसी का माल ले हख ठाए एक दूसरे का माल तुम पर हराम है एक दूसरे का फून हराम है इस तरह से कहुर्मत यूमिकुम हाला जिस तरह आज का ये दिन मुहतरम है फी शहरिकुम हादा जिस तरह ये महीमा मुहतरम है फी बेलदिकुम हादा जिस तरह ये शहर मुहतरम है रसूल ल्लाव स्वाद्व ने इनसानी जानों का तखफुद बयान फरमाया है कि इनसान की जान कितनी खीमती होती है और इन्सान की जान को ऐसे बहा देना और उसको जाय कर देना इसलाम इसकी इजादत नहीं देता है ये मुहम्मद रसूलुल्ह अगाहिए तालीम है नभी करीम अगाहिए ताला कुल शेइन मिन अम्रिल जाहिलियती तखत कदमय मुदून लोगों सुन लो आगाह हो जाओ जाहिलियत के तमाम उमूर को मैंने अपने पैरों तले गौंग डाला है जाहिलियत के तमाम मामलात को मैंने अपने पैरों तले गौंग डाला है जाहिलियत के जमाने में क्या होता था कैसा दमाना था, क्या लोगों का आमल था, किस तरह का मौश्रा था उसका पता चलता है, हद्रत जाफर बिन हभी तालिब ने रदियल्लाह उन्हों ने जब नजाशी के दर्बार में खिताब किया था और मुसल्मानों के से कबल मुहमद रसूललाह उसलिएंगी बैसत से कबल के हालाद बयान किये थे कि हम लोग जाहिलियत की जिंदगी गुदारते थे, हम लोग मुर्दार खाते थे, हम लोग बदगारियां करते थे, हम लोग जूट गोलते थे, हम लोग पुराशी को परिशान करते थे, हम लोग एक दूसरे का माल खसब कर लिया करते थे, ये सारी बुराईयां गिनवा दी, सारी बुराईयों के जिक्र किया जो उस वक्त उस मौाशरे में मौजूद थी मेरे बाईयों हद्रत जाफर बिन अबी तालिब रदियल्लाव टाला हम बयान करते हैं कि फिर हमारे दर्मियान अल्लाव टाला ने एक रसूल को भेजा जिनके खानबान से हम वाकिष थे जिनकी शराफ़ से हम वाकिष थे जिनकी सदातत और अमानत से हम वाकिष थे हम जानते थे वो साजिब और अमीन हैं वो सच्चे हैं और उनका नसब भी आला करीन नसब है हमारे दर्मियान उन्हें अल्ला अल्ला ने नबी बना कर भेजा उन्होंने हमें सच्चाई की तालीम दी सच बोलने की तालीम दी जूट से परहेश करने की तालीम दी जूटी गवारी नदेने की तालीम दी और इसी तरह बदकारी और फखाशी से दूर रहने की तालीम दी ये सारी खूबियां बयान फर्माइए और वो कहते हैं कि उन्होंने हमें अकुम दिया कि हम नमाज पुहें, जकात अदाद करें, रमदान के रोजे रखें ये सारी, सारे हकाम बयान किये तो मेरे भाईयो मुहम्मदु र्रसूलिल्ह सभ आल्ल्ह अर्ली सेलम और लॉट आल्ला की नवत हैं हम हमारे लिए और लगान ने कुरान इकरीम में बयान फर्माइए है लकद्मननल्हों लेल्मुमिनेन इबात अक्एहिम रसूलं मिन अन्फुसहिम यत्लु अलेहिम आयाति वईज़कीहिम वईवल्लिमूGMूह। मौमिनीं को एभसान किया है कि उन्हीं में एक रसूल उन्मे ढेखा ज्योंने अल्लह चुछा की आयात को अगर सुनाता है किताब वु ऐस्व थालीम की तालीम धाव करता है इस रसुल को आने से पहले, ये लोग खुली हुई गुम्राही में थे मेरे बाईयों और बुभर्गों और इसलामी बेहनों मुहम्मद रसूलिय। स्लिट शालल्लाहुली स्लिम इस सारी काइमाज के लिए निर्मत हैं सारी काइमाज के लिए रख्मत हैं आपकी तालीमात आपके इर्षादात और आपके फरामीन को हम पढ़ें उनका मताला करें और उनकी रोशनी में जिंदगी गुदारें ये आज के दोर में पर पहले दमाने हैं भी जिस तरह उसमफ जरूरत थी आज उससे कहीं ज्यादा जरूरत है रसुलिल्ला स्ल्लाव जरूर्ण में औरतों के खकूप बयां करते हुए फरमाया था कि वस्तवसू बिनिसा इखेरा मैं औरतों के बारे में तुम्हें वसीयत करता हूं कि उनके साथ भलाई का मामला करना इसी तरह आपने फरमाया था देखो औरतों के बारे में अल्ला से दरते रहना खवातीन के हुकूप बयां किये जा रहे हैं खुत्रों हज्जत वदा में औरतों के हुकूप का ख्यार लगना औरतों के बारे में अल्ला से दरते रहना तुमने उन्हें अल्लह ताला के कल्मे के साथ हलाल किया है इसलिए उनके मामलाग के सिल्सले में अल्ला से डगते रहना नभी करीम अल्लाई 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 ने फर्माया था अला अफाबदू रब्दकुम वसलू खंसकुम वसूमू शहरकुम वद्दू जकातां वालिकुम तदो जन्नत रब्दकुम फर्माया अपने लोगों नमाज अबा करना अल्लाई आल्लाई की अबाद़त करना उसकी अबाद़त में किसी को शरीक मठेराना पांच लिकी नमा जबा अबा करना रमजान के रोजे रखना अपने माल की जकात अदा करना जन्नत में दाकिल हो जाओगे मेरे भाईयो नबी करीम की तालिमात और आपकी हिदायात को हम अपने सामें रखें हदरत इबरहीम अले सलम का जिक्र मैंने किया उनके साथ रसूल उल्लाई का नसली तालब बेयां किया गया पुरान करीम में और हादीस में दोनों जगा लिए भुवलालमीन ने ख़रत इबरहीम अले सलम को अपना खलील बनाया था वो अल्लागे खलील थे बित्ख़द अल्ल्लाव इबरहीम खलीला या आपना खलील बनाया था खलील कहते हैं ऐसा दोस जिसके बाद फिर कोई मकाम ही नहीं दोस्ती का आखरी दर्जा होता है दिल की गहराई के साथ वो सबसे गहरा दो जिसे कहा जाता है उसे खलील कहते है हजरत इबराहीम अलेशसलाम की पुर्बानियां उनकी आजमाईशें उनकी इंतिहानात का जिक्र किताबों सुन्नक में मौझूद है आपने तफसिलात बहुत सी पढ़ी भी होगी और सुने भी होगी इबराहीम अलेशसलाम ने तमाम आजमाईशों में काम्याबी हासिल की उन्हें अल्लाह रभुलाहलमीन ने सोब आजमाया हदरत इबराहीम की जिंदगी और उनकी आजमाईशों से हमें क्या सबक मिलता है हमें सबक मिलता है कि हम आजमाईश के वक्त परिशानी के वक्त तंगी के वक्त धवराएं नहीं मायूस नहों किसी भी तरह से दिल बरदाश्टा नहों अल्ला की जात पर भरोसा रखें और तमाम मौामलाथ को अच्छे अंदाज में फेस करें ये सबख हमें हद्रत इबराहीम की हजाते त्यवा से जिलता है पुर्बानी का वाकिया मारूफ और मशूर वाकिया है आपने बेटे को अल्ला की रह में लिटा दिया ये मंजर दुनिया ने न देखा है न देखे रह, इसार का ये मंजर, पुर्बानी का ये मनजर और मेरे भाईयों दुनिया की जितनी तरफ्टी आपका कौमें हैं तमाम कौमों की तरफ्टी पुर्बानी पर मुनहसिर है जो कौम भी दुनिया में आगे पहुती है और उसको पहुचती है उसके पीछे पुर्बानिया होती है इसलिए मेरे भाईयों हमें पुर्बानिया द और जितना भी हम ने गुर इसलामी हुएँ है उन चोड़ गों-स इता इसर प्रंगार निया खें इसकें हैं तरीकों ऑपनाय हुआ हुआ उन्हें चोड़ वड़ाए हुआ हो यही तो असल पुर्वानी है, अल्लाह रबूलामीन ने जो आजमाईश कीती है, अधरत इबराहीम अलेकिसलाम की वो क्या था? कि इबराहीम हमसे महबद करते हैं, या एकलोते बेटे से महबद करते हैं, जिसे उन्होंने दौा के जरीए अल्लाह से मानवा था, दौाएं की थी, बौापा था, जमानी नहीं थी, दीवी बान थी, बौापे में अल्लाह से दौा कर रहें, मायूस नहीं हैं, बौापे में भ अभी का धरोसा अल्हा की जाग पर के ऐसे वक्त में भी के बुढाता है अल्लह की बारगा में हात प्षालाते हैं अल्लह दूा कबूल करता है और एक नहायद बुर्दवार और हलीम बेटे की बशारत मिलती उस बेटे को जिसे बुढाते में अल्लहा ने दिया था उसके और आजमाईश हो रही है इंत्हान हो रहा है कि देखे हम से महबब करते हैं जा बेटे से महबब करते हैं अल्लाह रभ आलमीन ने आजमाया इबराहीम लिए Sel Suchा मी पाम्याव हो बेटे की महबबफ पर ल्ल्लाह की महबबफ गाली बाइ, ने बाइओ, ये है पुर्वाणी का दश हु जाहा की महबत पर अल्ला की महबत गालिव हो, माभाद की महबत, उल्लार की महबत, भाई बहनों की महबत, सांदान की महबत, कारुबार की मुहबट, Najदादों की मुहबट, पैसे की मुहबट इस पर अल्ला की मुहबट खालिब हो, इस पर रसुलला स.चालब हो, यह है कुर्बानी का दर्स, यह पुर्बानी का सबब, अगर ऐसा नहीं है तो फिर हम जानवा जबह करते रहें गोष्ट खाते रहें इसके अलावा कुछ नहीं है चले है मरे भाईयो ला टाला ने पुरान अल्लाहा अला मा हदाकुम वबश्यिलमुस्टिनिन अल्लाहा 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 अल् लितुकबिर ल्लाह अला मा हदाखल। उसके नतीजे में अलाह की बहाई बयान किरो तक्वीर हो आप नेक लोगों को मुशिदीन के लिए खुशकवी है मेरे भाईयो पुर्बानी का सबती यह है पुर्बानी का मकसद यह है इसे हमें हासिल करना चाहिए और अल्ला से इसकी कौफित भी माननी चाहिए पुर्बानी के मसाइल आप हज़रात में जुमा के खुजबात में अजिम्मा एकिराम से सुन लिये होंगे एकतसारन ये है कि वो ऐसा जानवर जो दो दात वाला हो उसके पुर्बानी होगी दो दात वाला नहीं भी तो कुर्बानी होगी लात अमदहु इल्ला मुस्ञ्ना मुस्लिम शरीफ में حदीज है यह है कि 2 दात के बगार जानवर की कुर्बानी नहीं होगी हाँ मैंधा यद्ध भेर अगर दो दात का बक्रह बक्री मैसर नहीं है तो फिर मेंधा या दुम्बा वो साथ धर का दाथ किये बगार वो पुर्बानी में चल जाएगा इसके अलावा पुर्बानी के जानमर को खरीदते हुए अच्छी तरह उसको देख लीजिए उसके कान उसके सीम उसकी आँखे उसके पैर चला कर देख लीजिए ताकि वो फिर को लंगडा नहों, ताना नहों, भेंगा नहों, फिंग तूटा हुआ नहों, कान चिरे हुए नहों ये सारे अयूब से पुर्बानी के जानमर पाथ होना चाहिए बड़ा जानमर में साट लोग शरीफ हो सकते हैं और एक बक्रा, बक्री, दुंबा, मेंडा, ये एक घर की तरफ से काथी है एक घर की तरफ में से काथी है, घर में कितने ही अफराद हो अधरत अभू अयूब अंसारी की रिवायत तरफ मेंजी के अंदर सही सनथ के साथ मौझूद है इसमें इसकी तफ्सीर मौझूद है तो इस तरीखे से हम पुर्बानी का ये अमल जो हमारे लिए सुन्थ-मुक्दा है जब महुल उल्मा ने इसको सुन्नत मुक्त रार दिया है बाद उल्मा वाजिब भी कहते हैं तो बाराद अल्ला ताला ने जिने उस्द दी है वो पुर्बानी करें पुर्बानी के वक तब शुरू हो गया नमाज के बाद से लेकर तेरा तारीख के गुरूब से पहले तक पुर्बानी का वक्त है तमाम अयाम तश्रीख पुर्बानी के दिन है और अयाम तश्रीख बिल इत्वाद ग्यारा बारा वो तेरा तारीख को कहते हैं एक बात कर खास सोब पर खयार लखें तमाम भाई अपने महलों में जंड़ी नहुने दें पुर्भाणी करें अपने घरों में और जो आलाद हैं जो बधाया जात हैं पुर्भाणी के जैनंवर के उन्हें किसी बोरी में बन करके खते बठाल करायें महले में नप्बह पहलाएं सफाह का खयाया लखें अपने साथ ले जाएं बाहर कहीं डाले Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahilhamd.